Hello my dear students and friends, welcome to my YouTube channel Blast of Competition, जहां पर एक सीरीज़ जो स्टार्ट हुई है अभी मैथ्स को लेकर के, जिस पर आपको अरिथमेटिक के सारे ही टॉपिक्स लाइन से आपको सारे ही टॉपिक्स कवर किए जा रहे हैं। इस पर पहला टॉपिक स्टार्ट हो चुका है टाइम एंड वर्क का। तो टाइम एंड वर्क के टॉपिक के साथ-साथ हम लोग बीच में कुछ और भी टिप्स आपको दे रहे हैं, जैसे कि पहली टिप्स आ रही है यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन PERCENTAGE में पूछा गया, प्री पर भी क्वेश्चन आया, मेंस पर भी आया, अलग-अलग डिजिट के साथ में आया। तो इसे, इस क्वेश्चन को देखिए किस तरीके से हम लोग सोच सकते हैं, क्या हम लोगों का सोचने का तरीका है और किस तरीके से फिर इस क्वेश्चन को बिना डिजिट को कैलकुलेट किए आप सीधा-सीधा आंसर मार सकते हैं। तो ये कुछ पैटर्न को हम लोग सीखते हैं इन क्वेश्चंस पर। दो से तीन क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस कराए जाएंगे और लगे रहिए साथ में। इस पर लास्ट में आपको बताया जाएगा, देख करके ही आपको आंसर कैसे क्विकली मार देना है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग इसका तरीका। फर्स्ट वे वन तरीके से सबसे पहले क्वेश्चन को आप रीड कर लीजिए अच्छे से। क्वेश्चन पर क्या बात बोली जा रही है, A man spends 60% of his income, एक आदमी अपनी आय का 60% खर्च करता है। His income is increased by 20%, उसकी आय में यदि 20% की वृद्धि हो जाए, and his expenditure is also increased by 20%, और उसका खर्च भी यदि 20% से बढ़ जाए, then find the percentage change in his saving, तो उसकी बचत में कितने प्रतिशत का प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए ये क्वेश्चन किस तरीके से हम लोग सोच सकते हैं, इसके अप्रोच को हम लोग समझते हैं। पहली अप्रोच डिस्कस कर रहा हूं मैं। पहली अप्रोच आप सभी को पता है, इनकम इज इक्वल टू होता है EXPENDITURE प्लस सेविंग, आय बराबर खर्च प्लस बचत। तो देखिए अगर यहाँ पर दोस्तों मान लिया जाए कि इनकम है सौ रुपये और क्वेश्चन में आपसे बोला कि वो अपनी इनकम का साठ परसेंट खर्च करता है, इसका मतलब सौ का साठ परसेंट साठ रुपये इसने खर्च कर दिए। तो सोचिए जब सौ रुपये कमाए थे, साठ रुपये खर्च कर दिए, तो बचे कितने होंगे, चालीस रुपये। आगे क्वेश्चन पर पढ़ते हैं, बोला उसने अब उसकी नई इनकम बीस परसेंट से बढ़ गई और उसका खर्च भी बीस परसेंट से बढ़ गया। तो अगर उसकी इनकम बीस परसेंट बढ़ी तो सौ का बीस परसेंट हुआ ट्वेंटी, बीस परसेंट बढ़ा दिया हो गया एक सौ बीस। उसका खर्च भी बीस परसेंट से बढ़ा है तो साठ का बीस परसेंट हुआ बारह रुपये, बारह रुपये बढ़ गया खर्च तो हो गया सेवेंटी टू रुपीज़।
अब देखिए नए केस में क्या बन करके आ रहा है कि उसने कमाए तो थे एक सौ बीस रुपये, लेकिन खर्च कितने किए? बहत्तर रुपये। तो बताइए बचाए कितने होंगे? फोर्टी एट रुपीज़। आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया कि बताइए उसकी PERCENTAGE SAVING में कितने का चेंज हुआ। तो पहले दोस्तों कितने रुपए कमाए थे, कितने रुपए बचाए थे? चालीस रुपए, और बाद में कितने रुपए बचाए? अड़तालीस रुपए। तो कितने रुपए की वृद्धि हुई? तो वृद्धि यहाँ पर निकल करके आई आठ रुपए की। कितने रुपए से? तो दोस्तों रेफरेंस लिया गया चालीस का, आठ बटे चालीस का फ्रैक्शन बनेगा one by five, and one by five how much percent? Twenty percent. One by five how much percent? Twenty percent. इसका मतलब इसकी सेविंग जो है वो बीस परसेंट से बढ़ गई। तो ये था इसका पहला तरीका, पहली अप्रोच। वे टू तरीके से इस क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए दूसरी अप्रोच आप लगा सकते हैं इस पर, एलिगेशन से भी आप इस क्वेश्चन को सोच सकते हैं। तो एलिगेशन से हम लोग किस तरीके सोचेंगे इस क्वेश्चन को? तो आप सभी ने एलिगेशन पढ़ा होगा कि जब भी दो अलग क्वांटिटी हो और उनका मिक्सचर दिया जाए तो उन सारे ही क्वेश्चंस पर आप अप्लाई कर सकते हैं एलिगेशन। तो देखिए आपको बताया गया कि इनकम, EXPENDITURE और सेविंग का मिक्सचर है, तो EXPENDITURE और सेविंग का मिक्सचर बनेगा इनकम। तो आपने लिख लिया EXPENDITURE, दूसरी तरफ सेविंग, और इन दो क्वांटिटी को जब मिलाया गया तो क्या बन गया दोस्तों? इनकम बन गई। अब देखिए फिलिंग कैसे करनी है आपको। तो ये रही इनकम, ये रही सेविंग और ये रही इनकम। ये EXPENDITURE, सेविंग और इनकम। जिन बच्चों ने पढ़ रखा है एलिगेशन आपको पता होगा डायगनली हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो हम लोग यहाँ पर डायगनली सब्ट्रैक्ट करेंगे। और देखिए EXPENDITURE के लिए इसने क्या बात बोली थी कि सिक्सटी परसेंट अपनी इनकम का खर्च करता है। तो मुझे बताइए अगर साठ परसेंट ये खर्च करता है, अगर ये साठ परसेंट खर्च करता है तो ये सेव कितना करता होगा? चालीस percent. It means final ratio कितना हो जाएगा? थ्री इस टू टू का। तो अब आपको यहाँ पर रेशियो ऑलरेडी पता लग चुका है कि इसके EXPENDITURE और सेविंग का रेशियो होगा थ्री इस टू टू। अब देखिए क्वेश्चन को रीड करिए और क्वेश्चन में क्या बात आपसे बोली गई कि उसकी इनकम ट्वेंटी परसेंट से बढ़ गई, तो ये इनकम है, इनकम पर आपने ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दिया। फिर बोला गया उसका EXPENDITURE भी ट्वेंटी परसेंट से बढ़ गया, तो EXPENDITURE को भी आपने ट्वेंटी परसेंट से बढ़ा दिया।
आपसे पूछा गया बताइए उसकी सेविंग में कितने परसेंट का चेंज हुआ, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन मार्क पूछा गया आपसे। तो देखिए किस तरीके से हम लोग सोचते हैं, किस तरीके से एलिगेशन अप्लाई करते हैं। जिन बच्चों ने पढ़ रखा है उन्हें पता होगा, डायगनली हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो डायगनली यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करिए तो देखिए 20 और 20 का डिफरेंस कितना आएगा, ज़ीरो। It means अगर एक रेशियो की वैल्यू ज़ीरो है, दो बराबर ज़ीरो है, तो तीन बराबर भी हो गया ज़ीरो। इसका मतलब यहाँ पर इन दो डिजिट का नंबर्स का डिफरेंस आ रहा है ज़ीरो। तो अब आप सोच करके बताइए कि यहाँ पर कौन सी ऐसी संख्या, कौन सा ऐसा नंबर आ जाए जिससे कि अगर 20 घटाएँ तो डिफरेंस हो जाए ज़ीरो। तो वो नंबर दोस्तों क्या हो सकता है, 20। 20 से अगर 20 सब्ट्रैक्ट करेंगे then answer will be zero, difference will be zero. तो आप बताइए आप कि इसकी सेविंग आपसे पूछी जा रही थी, वो आपका आंसर आ चुका है कि उसकी सेविंग 20% से बढ़ गई। तो ये रहा इसका दूसरा तरीका। दोस्तों इसका एक तीसरा तरीका भी हम लोग समझते हैं, वे थ्री। देखिए तीसरे तरीके के बाद मैं आपको बताऊंगा, इस क्वेश्चन में आपको पेन उठाने की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल डायरेक्टली आप इस क्वेश्चन को मार सकते हैं। तो समझिए वे थ्री तरीका क्या है। अब यहाँ पर हम लोग सीखते हैं फ्रैक्शंस कैसे बनाए जाए। तो एक बात बताइए हमसे, एक बात बताइए, ये जो हम लोग बोलते हैं कि इतने परसेंट हमने खर्चा कर दिया या इतने परसेंट हमने बचा लिया, इतने परसेंट हमारा EXPENDITURE था या इतना परसेंट हमारी सेविंग थी, तो EXPENDITURE हो या सेविंग हमेशा किसका होता है, हमेशा किसका होता है, अपनी इनकम का। हम लोग बोलते हैं कि अपनी इनकम का हमने 20% खर्च कर लिया या अपनी इनकम का हमने 20% सेव कर लिया, तो रेफरेंस किसका लिया जाएगा, इनकम का। It means यहाँ पर अगर क्वेश्चन ये बोला गया कि उसकी आय का 60% खर्च कर देता है, अपनी आय का अगर 60% खर्च करता है तो 60% का फ्रैक्शन क्या बनेगा, three by five. Sixty percent का फ्रैक्शन क्या बनेगा, थ्री बाई फाइव। तो आपने ये फ्रैक्शन बना लिया थ्री बाई फाइव। अब अभी आपको बताया गया रेफरेंस हमेशा किसका होगा, इनकम का, और फ्रैक्शन में नीचे वाला नंबर हमेशा बताता है इनकम। तो ये 5 आपको बताएगा इनकम, चूंकि ये खर्च कर रहा था तो ये ऊपर वाला नंबर बताएगा EXPENDITURE। इस लाइन का, इस फ्रैक्शन का मतलब क्या हुआ कि अगर 5 रुपए कमाए हैं तो उसने खर्च कितने कर दिए, 3 रुपए। तो इसका मतलब उसने बचाए कितने होंगे, उसके पास सेविंग कितने रुपए की हो गई, तो सेविंग यहाँ से आ गई 2 रुपए की।
दो रुपये उसने सेव कर लिए। तो यहाँ से आप फ्रैक्शन बनाना आप सीख लीजिए कि जब भी ये बात बोली जाए 60 परसेंट उसने खर्च किया तो 60 परसेंट का फ्रैक्शन होगा थ्री बाई फाइव, नीचे वाला नंबर इनकम, ऊपर वाला नंबर EXPENDITURE। और अगर पाँच रुपए कमाए थे, तीन रुपए खर्च कर दिए तो बचाए कितने रुपए, दो रुपए। अब देखिए आगे क्वेश्चन को रीड करिए। क्वेश्चन में आपसे बोला गया इनकम को 20 परसेंट बढ़ा दिया गया और EXPENDITURE को भी 20 परसेंट बढ़ा दिया गया। तो देखिए इनकम अगर 20 परसेंट से बढ़ी तो इनकम में आपने कर दिया 20 परसेंट का मल्टीप्लाई, और EXPENDITURE भी 20 परसेंट से बढ़ा तो EXPENDITURE में भी कर दिया आपने 20 परसेंट से मल्टीप्लाई। तो बोलिए उसकी नई इनकम कितनी तैयार हो गई, 100 परसेंट, और उसका नया EXPENDITURE कितना तैयार हो गया, 60 परसेंट। तो एक बात बताइए, अब सौ रुपये कमाए हैं और साठ रुपये खर्च कर दिए तो बोलिए भाई बचाए कितने होंगे, चालीस रुपये। तो देखिए दो पर आ रहा है चालीस, तो एक पर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट। आ गया आपका आंसर ट्वेंटी परसेंट। क्या ये बात क्लियर हुई? हमेशा इस बात को आप याद रखेंगे, यहाँ पर जो सेविंग होगी वो हमेशा एक के रेशियो में होगी। अभी जब प्रॉफिट एंड लॉस हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे तो प्रॉफिट एंड लॉस में ऐसे आपको ढेरों क्वेश्चंस करवाए जाएँगे जहाँ पर प्रॉफिट और लॉस आपको डिफरेंट डिफरेंट काइंड पर दिया जाएगा और आपसे पूछ लिया जाएगा बताइए ओवरऑल कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ या रिमेनिंग आर्टिकल्स को कितने परसेंट प्रॉफिट या लॉस पर बेचे जाएँ। तो आप लगातार चल, लगे रहिए हम लोगों के चैनल्स पर, आपको ऐसे ढेरों अभी कंसेप्ट्स आएँगे। पहले सबसे पहला पढ़ाने का तरीका ये होगा कि आपको कंसेप्ट बताया जाएगा और कंसेप्ट के बाद सबसे बेहतरीन शॉर्टकट आपको बताया जाएगा। तो उसी शॉर्टकट पर आते हैं अब टाइप वे फोर पर। तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन पर आपको पेन उठाने की ज़रूरत ही नहीं थी। आपसे क्वेश्चन पर यह बात बोली गई थी कि 60 परसेंट खर्च कर रहा है, उसकी जो इनकम थी वो 20 परसेंट से बढ़ गई और उसका जो EXPENDITURE था वो भी 20 परसेंट से बढ़ गया। तो अगर यहाँ पर बोला 20 बढ़ा 20 बढ़ा तो आंसर will be 20, बात खत्म। अगर एक 20 है दूसरा 20 है तो तीसरा भी होगा 20। अगर एक 30 है दूसरा 30 है तो तीसरा भी होगा 30। एक 40 परसेंट बढ़ा दूसरा 40 परसेंट बढ़ा, आंसर will, will be 40 percent. क्या ये बात क्लियर हो गई? अगर क्लियर हो गई तो इस क्वेश्चन की हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। जो, जो बच्चे अगर नहीं समझ पाए हो, वीडियो को आप पॉज करिए, आप फिर से प्ले करिए, फिर से समझिए आप क्वेश्चंस को। देखिए इस पर दूसरी डिजिट पुट करके आपको प्रैक्टिस करवाई जा रही है। अभी तक इस क्वेश्चन की वैरायटी ये थी कि यहाँ पर दोनों डिजिट कर दी गई थी सेम। अगर डिफरेंट डिफरेंट भी आ जाए तब हम लोग इस क्वेश्चन को कैसे आसान तरीके से हम लोग टैकल कर सकते हैं। तो अब देखते हैं इस पर हम लोग डिफरेंट डिजिट को पुट करके।
देखिए सपोज अगर इस क्वेश्चन को कुछ इस तरीके से फ्रेम कर दिया जाए, a man spend 66.66% of his income, his income is increased by, his income is increased by 10%, 10%, या इसे अगर चेंज कर लेते 20%, and his expenditure is also increased by 10%। देखिए कुछ इस तरह से क्वेश्चन अगर डिजाइन कर दिया जाए कि एक आदमी अपनी आय का 66.66% खर्च करता है, यदि उसकी आय और खर्च क्रमशः 20% और 10% बढ़ा दिया जाए तो बताइए उसकी बचत पर कितने प्रतिशत का प्रभाव पड़ेगा। तो जो आपने यहाँ पर अभी एक तीसरा तरीका इसका वे थ्री कंसेप्ट पढ़ा था, वहीं से हम लोग इसे फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं। तो देखिए 66.66% का फ्रैक्शन क्या होगा, टू बाई थ्री। और अभी आपको लास्ट क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेन किया गया कि नीचे का नंबर हमेशा क्या बताएगा, इनकम, और ऊपर का नंबर हमेशा क्या बताएगा, EXPENDITURE। इसका मतलब यह हुआ कि अगर तीन रुपए कमाए थे तो खर्च कितने किए हैं, दो रुपए। तीन रुपए कमाए थे, खर्च किए हैं दो रुपए, तो बोलिए बचाए कितने होंगे, एक रुपए। अब इसने ये बोला कि इसकी इनकम 20% से बढ़ गई, तो इनकम पर आप कर दीजिए 20 का मल्टीप्लाई, और EXPENDITURE इसका 10% से बढ़ गया तो EXPENDITURE पर कर दीजिए 10 से मल्टीप्लाई, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, आंसर आ गया तीन बीस साठ, दो दस बीस, साठ माइनस बीस, आंसर will be 40%। क्या ये बात क्लियर हो गई? तो दोस्तों साथ में जो आप लोगों के साथ में अभी एक टॉपिक स्टार्ट किया गया टाइम एंड वर्क का, तो टाइम एंड वर्क में, अ, हम लोग part two, part three, part three तक हम लोग कवर कर चुके हैं। इसके साथ ही साथ आपको कुछ जो अलग सी ट्रिक्स होंगी वो जल्दी जल्दी कवर करने के लिए आपको बीच बीच में ये 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट के वीडियो साथ में और आपको दिए जाएंगे जो आपके लिए बूस्टर का काम करेंगे। Thank you so much दोस्तों, लगे रहिए आप हम लोगों के चैनल के साथ में, और इस बात का प्रॉमिस है आपको सबसे बेस्ट और सबसे जेन्युइन कंटेंट दिया जाएगा एसएससी के लिए। Thank you so much दोस्तों।